महान शो मेकर राज कपूर सहाब के पोते जिनका नाम भी अपने दादा के नाम पे ही रखा गया रनवीर कपूर जन्म 28 सितंबर सन 1982 में हुआ पिता रिशी कपूर और माता नीतु कपूर खुद बड़े जबर्दस अभिनेता और अभिनेतरी रहे परदादा प्रिथी राज कपूर ने पहले से ही अतिहास रश रखा था और अभी ने तो कपूर खांदान के बच्चों की रगों में दौरता है और यही साबित किया रनवीर कपूर ने भी रनवीर कपूर की शुरुवाती पढ़ाई बॉम्बे स्कॉटेश स्कूल में हुई हाला कि पढ़ाई लिखाई में रनवीर कपूर खास अच्छे नहीं थे रनवीर कपूर की एक बड़ी बहन दी है नाम है जिनका रिधिमा ये बात तो सही है कि रनवीर कपूर का जन्म बहुत ये बड़े स्टार परिवार में हुआ पर इस परिवार की कुछ ऐसी परिस्तियां रही जिन्होंने नन्हे रनवीर को जरा परिशान भी किया माता पिदा के बीच अक्सर जगड़े और बाद विवाद चलते थे कभी कभी आवाजें इतनी उची हो जाया करती थी कि नन्हा रनवीर अपना सर अपने घुटनों के बीच छिपा लिया करता था और सुबह तक इंतजार करता था कि कब माबाब की लड़ाई बंध हो इस वज़े से जजबातों का एक जवार भाटा रनवीर कपूर के जहन में हमें शापन अपता रहा और यही वज़ा रही कि इन्होंने सोच लिया कि अब अपने जजबात निकालूंगा तो वो फिल्मों के जरिये ही रनवीर अपनी मा नीतू कपूर के बहुत नजदीक है पर पिता रिशी कपूर के साथ कोई दोस्ताना संबंध नहीं है यह बात भी गौर करने लायक है कि जब रनवीर कपूर ने अपनी 10th स्टानर्ट के एक्जाम्स दिये उसके बाद यह अमेरिका गए अपने पिता के साथ फिल्म आ अब लौट चले में मदद करने के लिए यह फिल्म डिशी कपूर खोड डिरेक्ट कर रहे थे और बतार सहायक रनवीर को भी अपने साथ रखा यह वो वक्त था जब पिता और पुत्र के बीच की दूरियां जरा खत्म होई जब रनवीर कपूर वापस मुंबई आये तब इन्होंने मन बनाया कि क्यो ना असिस्टन डिरेक्टर की तरह ही काम किया जाए और यह जबरदस फिल्म डिरेक्टर संजलीला भंसाली के असिस्टन डिरेक्टर बने फिल्म थी ब्लैक जिसमें मुख्य भूमिकाएं निभा रहे थे अमिताब बच्चन और रानी मुखर जी मताओर असिस्टन डिरेक्टर रनबीर कपूर के लिए बड़े कश्ट दायक दिन थे ये सुभा साथ बजे से लेकर अगले दिन सुभा चार बजे तक ये बिना रुके काम करते थे चाहे वो लाइट्स का काम हो या फिर जमीन साफ करने का हाला कि ये बाद भी रनबीर कपूर के जहन में थी कि बलैक में ये असिस्टो कर रहे हैं पर क्या पता इससे इन्हें मौका मिल जाए कि संजलीला भनसाली इन्हें लॉंच करें और ठीक बैसा ही हुआ सोनम कपूर के साथ रंवीर नजर आए संजलीला भनसाली की फिल्म सामरिया में इस फिल्म में सल्मान खान भी नजरा आये थे बलाई कुछ देर के लिए कौन जानता था कि एक वो वक्त भी आएगा जब सल्मान और रन्बीर को लेकर ही कुछ अजब बाते सामने आएंगी 2007 में आई सामरिया और सन 2009 तक आते आते तीन बड़ी जबर्दस फिल्में सामने आई जिसमें एक फिल्म रही वेकप सिड्ड इस फिल्म को डिरेट किया था आयान मुखर जी ने प्रकाश ज्या की मल्टी स्टारर फिल्म राजनीती में भी रन्बीर कपूर नज़र आये थे और ये फिल्म अंग्रेजी फिल्म दे गौड़ फादर से प्रेरित नज़र आई सब जानते थे नया सितारा आ गया है इसके बावजूद कि पहली फिल्म सामरिया बॉक्स ओफिस पर कोई जादू नहीं दिखा पाई थी रन्बीर कपूर फिल्म इंडस्ट्री की उम्मीद बन गए लगा कि एक बार फिर एक कपूर ऐसा आया है तो सब को हिला के रख देगा और ठीक वैसा ही हुआ इंडिया जली की फिल्म रॉक स्टार में जनारदन जौर्डन जाकर की भूमिका में रन्बीर कपूर ने ये साबित कर दिया कि ये रोमैंस भी करना जानते हैं और जजबाती सीन्स भी अपनी एक्टिंग के तयारी के लिए ये दिल्ली के एक जाट परिवार के साथ रहे ताकि सीख सकें वो सब कुछ जो इनके करदार के लिए जरूरी था रन्बीर कपूर के फिल्म ये जवानी है दिवानी को कौन भूल सकता है इसे भी आयान वुफर जी नहीं डिरेट किया था और इस फिल्म ने एक बहुत बड़ी दिवार गिरा दी थी बात दरसल जू रही जब रन्बीर कपूर फिल्मों में आये तब फिल्म बचनाय हसीनों की शूटिंग के दौरान इनकी नजदीक्यां बढ़ी इनकी हिरोईन दिविका पाडुकोन के साथ बाद यहां तक पहुंच गई थी कि दिविका पाडुकोन ने अपनी गर्दन पे एक टैटू बनवाया था और उस टैटू में लिखा था आर के हाला कि कुछ वक्त के बाद ये रिष्टा तूट गया और जब फिल्म ये जवानी है दिवानी की प्रोमोशन शुरू हुए तब रनवीर कपूर ने बहुत सारी बाते साफ की यहां तक कहा कि वो दिविका के बच्चों के गौड़ फादर बनना चाहते हैं रनवीर कपूर के करियर में जहां हिट्स रहीं तो वहाँ पर कुछ ऐसे फिल्में भी रहीं जन्होंने वो सबलता हासल नहीं की पर इसे बीच कुछ तस्वीरें सामने आई जने देख के ऐसा लगा कि रनवीर कपूर और कतरीना कैफ एक रिष्टे में हैं ये बात भी कही गई कि अजब प्रेम की गजब कहानी फिल्म की शूटिंग के दौरान ये नजदीकें बढ़ी थी रनवीर कपूर ने अपनी ममी नीतु कपूर और पिता रिष्टी कपूर के साथ फिल्म बेशरम में काम किया पर बॉक्स ओफिस पर ये फिल्म अंधे मुगिरी बहुत ही कम वक्त में रनवीर कपूर ने वो शौहरत हासिल कर ली जो बड़े-बड़े अक्टर्स के लिए हासिल करना बहुत ही मुश्किल बात है दान्स हो के रोमैंस हो जजबात हो के गाना हो रनवीर कपूर की प्रतिभा का हर आयाम गहरा असर छोड़ता है भारते सिनिमा के अतिहास में कपूर खांदान का ये चिराग एक अनोखी रोशनी बन के आया है ज्लमा की पारते सिनिमा बन प्राव भी मुश्क ट्योंस आदान प्रतिभा का ये झाड़ताह चिастनिमा र brick run-upคेशज के व्हराई है